बाबर आजम की कप्तानी वाली पाकिस्तानी टीम को इंग्लैंड दौरे टी बीस सीरीज में हार मिली है। पाकिस्तान को चार मैचों की टी बीस सीरीज में मेजबान टीम ने दो शून्य से हराया। सीरीज के चौथे और आखिरी टी बीस में बाबर आजम ने बल्लेबाजी में अपने नाम एक बड़ा रिकॉर्ड दर्ज कर लिया। उन्होंने भारत के स्टार बल्लेबाज विराट कोहली को पीछे छोड़ दिया है। पाकिस्तान के कप्तान बाबर आजम ने टी बीस वर्ल्ड कप से पहले cricket के छोटे फॉर्मेट में अपने नाम बड़ा रिकॉर्ड दर्ज कर लिया है। बाबर ने ये कारनामा इंग्लैंड में मेजबान टीम के खिलाफ सीरीज के चौथे और आखिरी टी बीस मैच में किया। उन्होंने इस मैच में 22 गेंदों पर 36 रन की पारी खेली, जिसमें पांच चौके और एक छक्का शामिल था। बाबर ने इस छोटी पारी के दौरान टीम India के स्टार बल्लेबाज विराट कोहली को पीछे छोड़ दिया, जबकि बाबर 4023 रन के साथ दूसरे नंबर पर काबिज हैं। बाबर ने इंग्लैंड के खिलाफ अभी तक कुल 18 टी बीस मैच खेले हैं, जिसमें उन्होंने 660 रन बनाए हैं। वहीं विराट कोहली ने इंग्लैंड वीएस पक के खिलाफ खेले ओवरऑल 20 टी बीस में छह सौ उनतालीस रन बनाए हैं। इस लिस्ट में तीसरे नंबर पर ऑस्ट्रेलिया के पूर्व कप्तान आरोन फिंच 619 रन के साथ तीसरे और पाकिस्तान के विकेटकीपर मोहम्मद रिजवान 560 रन के साथ चौथे नंबर पर हैं, जबकि बाबर 4023 रन के साथ दूसरे नंबर पर काबिज हैं। बाबर ने इंग्लैंड के खिलाफ अभी तक कुल 18 टी बीस मैच खेले हैं, जिसमें उन्होंने 660 रन बनाए हैं। वहीं विराट कोहली ने इंग्लैंड वीएस पक के खिलाफ खेले ओवरऑल 20 टी बीस में छह सौ उनतालीस रन बनाए हैं। इस लिस्ट में तीसरे नंबर पर ऑस्ट्रेलिया के पूर्व कप्तान आरोन फिंच 619 रन के साथ तीसरे और पाकिस्तान के विकेटकीपर मोहम्मद रिजवान 560 रन के साथ चौथे नंबर पर हैं।